हालो अब्रीवाइन मेरा राम है हरिश दाइंड है और स्वागत है आपका हर शाट क्रियेशन ड्रॉइंग और पेंटिंग क्लास के वीडियो फ्यूजन एक्जिबिशन आप लोगोंने सही पड़ा आज हम लोग फ्यूजन एक्जिबिशन क्या होता है पहले मों बता देता और हर शुड्ठ को हम लोग दो कैंवस देते हैं उनको कलर्स देते हैं पूरा आठ मैटेरल हम लोग प्रोवाइड करते हैं और यह सारी जो चीजे है वो हमलोग एक्जिबिट करते हैं और सेल के लिए भी होता है तो वहां से अगर कुछ सेल हो गया तो इसका पूरा मौन स्टूड़न को मिलता है हम लोग यह पूरा सिखातने के साथ एक्जिबिशन तक पहुचाने का काम, पूरा काम हम लोग करते हैं, सुडेंट्स को कुछ नहीं करना होता है, खाली एक्जिबिशन के दिन उनको आना होता है, और जो इनिमिटेशन कार्ड्स होते हैं, वो सौट कॉपी भेजना होता है वाटसप पे, या तो हार्ड कॉपी, वो अपने फ्रेंड्स और सबको दे सकते हैं, तो इस तरह से एक्जिबिशन और्गनाइज किया गया है, अब यह फ्यूजन क्यों बोला गया है, इसका नाम फ्यूजन इसलिए है, विकोज इसमें डिफरेंट टाइप के पेंटिंग स्टूडेंट्स ने बनाए, मतलब किस किसी को कार्टून पसंद है, किसी को फ्लावर, कोई लांड्सकेप करना चाहता है, को इस तरह से मिक्स है सारे, इसलिए उसको हम लोगों ने फ्यूजन नाम दिया है, तो यह जो सारे पेंटिंग आप देख रहे हो, यह सारे फ्यूजन ड्रॉइंग एक्जिबिशन के पें इसलिए है झाल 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 Stranded in the open Dried out tears of sorrow Lacking all emotion Staring down the barrel Waiting for the final gates to open To a new tomorrow Moving with emotion Following the light that sets me here Let anização go to theinci Hast you a little raise your heart So your news is not about The last of the night I expected to Do I quote the oil How do I do this? To a newbie Soft供 जफ़खशov झाल झाल आप लोगों को मजा आएगा सारे पेंटिंग देखे आप लोगों ने कमेंट भी कर दिया होगा और प्लीज लाइक करिए वीडियो को शेर करिए ताकि जो भी इंट्रेस्टेड है ड्रॉइंग पेंटिंग में उनके पास यह वीडियो पहुशना चाहिए आप खुद इस तरह के एक्जिबिशन में पार्टिसेपेट करना चाहते हो या द्रॉइंग पेंटिंग सीखना चाहते हो तो वेबसाइट को विजिट करिए www.harshartcreation.com या तो मुझे परस्नली कॉल करिए 9764-28-0027-PC, so I am waiting for your call and thank you so much for watching this video, bye for now and see you in the class.